हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे नए वीडियो में। तो सबसे पहले लोग बात कर लेते हैं ISL के बारे में। तो ISL में कल था दो मैचेस। पहला मैच था Bengaluru FC versus Jamshedpur FC और फाइनली फाइनली बैंगलोर का गेम देख के भी अच्छा लग रहा है और ये मैच बैंगलोर ने वन जीरो से जीता भी है। फिर काफ़ी बढ़िया आप बोल सकते हैं कमबैक बैंगलोर के लिए, क्योंकि कल कल तो जमशेदपुर के पास भी चांस था कमबैक करने का, लेकिन कल बैंगलोर ने मतलब एक्चुअली में अच्छा खेला है। एक अटैकिंग माइंडसेट के साथ वो लोग कल का ये मैच खेल रहे थे। जिन्होंने गेम देखा उनको पता है कि यार हाँ कल एक्चुअली में काफ़ी बढ़िया खेला है। और बैंगलोर ने एकमात्र गोल किया, मतलब वन जीरो था फाइनल स्कोर लाइन, और एकमात्र गोल किया Javi Hernandez ने पेनल्टी में। और अगर परफॉर्मेंस का बात करें तो again like Sunil Chhetri top notch performance, Javi Hernandez का भी गेम काफ़ी अच्छा था, सुरेश सिंह वांगजम, स्लैवको डैमजानोविच, जोहानोविच, जोसल कानियारो मतलब जेसल कानियारो, होलीचरण नर्जारी, इन लोगों ने लाइक एकदम टॉप टॉप नॉच गेम खेला है। गुरप्रीत का भी गोलकीपिंग काफी बढ़िया था कल के मैच में। और वहीं पे अगर हम लोग जमशेदपुर का बात करें तो जमशेदपुर की टीम में अभी भी वो एक प्रॉब्लम है, वो है फिनिशिंग को लेकर। उनके पास प्रॉपर फिनिशर नहीं है। चीमा लाइक नहीं हो रहा है यार उनसे, मतलब मैं झूठ नहीं बोल सकता, उनसे सच में वो नहीं हो रहा है जिसके लिए उनको लाया गया है, वो है गोल स्कोर करना। एंड एज because ये नहीं हो रहा है तो ये अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा इशू है करेंटली। और I think ये इशू वो जितना जल्दी अच्छे तरीके से सॉल्व कर लेंगे उतना ही ज़्यादा बढ़िया होगा। और जमशेदपुर ऑलरेडी एक फॉरवर्ड प्लेयर ट्रांसफर मार्केट में ढूंढ ही रहे हैं, सो अगर उनको मिल जाता है तो बहुत ही बढ़िया, वरना तो मुश्किल होने वाला है। अब इस मैच के बाद अगर हम लोग देख ले तो बैंगलोर का थोड़ा सा पोजीशन इंप्रूव हुआ है। बैंगलोर करेंटली आ चुके हैं नाइन्थ पोजीशन में, बहुत भी नहीं हुआ है लेकिन थोड़ा सा हुआ है, और जमशेदपुर टेंथ पोजीशन में आ चुके हैं। तो अभी बहुत इंटरेस्टिंग हो चुका है लीग, क्योंकि अभी बैंगलोर भी थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके टॉप सिक्स के कंपटीशन में आ रहे हैं। शायद वो नंबर वन के कंपटीशन से काफी दूर हो चुके हैं, लेकिन एटलीस्ट वो टॉप सिक्स में आके फिनिश करके अपने आप को थोड़ा सा इंप्रूव कर सकते हैं। तो देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि आने वाले मैचेस में बैंगलोर का परफॉर्मेंस कैसा रहता है, जमशेदपुर क्या एक कमबैक कर पाएंगे या नहीं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कल के दूसरे मैच के बारे में। तो कल दूसरा जो मैच था वो भी काफी ज्यादा लाइक अनएक्सपेक्टेड मैच हुआ है, East Bengal versus Mohun Bagan. And मुझे ये बोलना ही पड़ेगा कि ये मैच लिटरली East Bengal ने डोमिनेट किया है, क्योंकि मुंबई ने अपना स्ट्रैटेजी ही चेंज कर लिया है इस मैच में। नॉर्मली मुंबई को हम लोग जानते हैं short passes, accurate pin point passes के लिए, लेकिन इस मैच में मुंबई ने खेला है लॉन्ग पासेस, सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग पासेस, और वो फॉर्मेशन, वो स्ट्रैटेजी मुंबई के लिए बिल्कुल भी कामदायक नहीं हुआ, जो कि काफ़ी बड़ा इशू था। बट East Bengal का भी वही एक प्रॉब्लम कल दिखाई दिया, फिनिशिंग। बट फिर भी उन्होंने काफ़ी कोशिश काफ़ी ज़्यादा किया था। और इस मैच का फाइनल स्कोर लाइन था ज़ीरो ज़ीरो, मतलब निल स्कोर लाइन था, किसी ने कुछ गोल नहीं किया है। लेकिन एक अच्छा मैच हुआ ये, जो कि देख के भी काफ़ी अच्छा लगा कि हाँ यार मुंबई लाइक मुंबई जैसे टीम्स को East Bengal ने रोक दिया। एंड East Bengal ने सिर्फ रोका नहीं है, बेटर Football भी खेला है, वो जीत भी सकते थे ये मैच एंड वो डिजर्व भी करते थे। अगर East Bengal ये मैच जीत भी जाते तो कोई ऐसे गिला शिकवा होना नहीं चाहिए था, क्योंकि ऑल्दो मुंबई ने ज़्यादा पोजीशंस रखा, ज़्यादा पासेस खेला, ज़्यादा एक्यूरेट पासेस खेला, बट फिर भी East Bengal की तरफ से जो अटैक हुआ है, जो जनरल प्ले हुआ है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था। जो डिफेंसिव शेप उन्होंने मेंटेन किया था वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था। मुंबई का अगर हम देख ले तो अगेन ग्रेग स्टीवर्ट ने काफ़ी बढ़िया गेम खेला है और लाइक you know अपुया और आकाश मिश्रा, इनका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा था। East Bengal का ओके बोर्जा हेरेरा, नावड़े महेश, सोविक चक्रवर्ती, सॉल क्रेस्पो, लाइक सबने सबने बहुत कोशिश किया था ताकि ये मैच से वो प्रॉपर तीन पॉइंट्स लेके जा सके, बट सैडली अभी एक पॉइंट से उनको खुश रहना होगा। एंड इस मैच के बाद मुंबई फोर्थ में थे, फोर्थ में ही है, East Bengal सेवन्थ में थे, वो भी सेवन्थ पोजीशन में ही है। नेक्स्ट मैच उनका उड़ीसा के अगेंस्ट में, वो जीतना होगा, वरना टॉप सिक्स के लिए वो मैटर और थोड़ा सा क्लोज हो जाएगा। तो East Bengal जीतना तो होगा, दो मैचेस अभी तक जीता है, चार ड्रॉ किए उन्होंने। सो देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है कि आने वाले मैचेस में उनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है। अब हम लोग बात करते हैं आज के मैच के बारे में। तो आज मैच है Odisha FC versus Hyderabad FC. So Odisha इतने टॉप फॉर्म में इस बार इंडिया से एएफसी कप के लिए नॉकआउट्स में क्वालिफाई किया उड़ीसा ने। दूसरी तरफ हैदराबाद, हैदराबाद का अभी तक का खुद का ही टीम प्रॉपरली सेटल डाउन नहीं हुआ है। तो उड़ीसा इस मैच में बहुत बहुत ज़्यादा बड़ा अपर हैंड रखते हैं, लाइक बहुत बड़ा हाथ रखते हैं इस मैच में, और शायद उड़ीसा इस मैच से आराम से तीन पॉइंट्स लेके जा सकते हैं। लेकिन अब सी एक अपसेट तो हैदराबाद दे ही सकते हैं इस मैच में। एंड अगर उड़ीसा ये मैच जीत जाते हैं तो वो डायरेक्टली फिफ्थ से फोर्थ पोजीशन में चले जाएंगे और बहुत ही क्लोज हो जाएगा उनका केरला, मोहन बगान और गोवा के साथ। तो उड़ीसा भी फिर टॉप पोजीशन के कंपटीशन में एक अच्छा खासा कंटेंडरशिप रख पाएंगे। तो इसीलिए उड़ीसा के लिए मैच जीतना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सारे प्लेयर्स अवेलेबल है, मुर्तज़ा फॉल तो ऑलरेडी एएफसी कप के लिए वो वापस आ चुके थे, तो वो टीम के साथ भी है। अहमद जाहू, हर एक प्लेयर अवेलेबल है। सो देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। और I think you know इस मैच में जो कि मैं पहले क्लियर कर दूं, इस मैच में डिएगो माउरिशियो नहीं खेल पाएंगे, उनको लास्ट मैच में रेड कार्ड मिला था जिसकी वजह से वो ये मैच नहीं खेल पाएंगे। बट फिर भी कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, रॉय कृष्णा जैसे प्लेयर्स है उड़ीसा के पास, तो इतने इतने सॉलिड टीम को हराना या फिर ड्रॉ करना हैदराबाद जैसे इतना बिखरा हुआ टीम के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है। और देखते हैं कि इस मैच का रिजल्ट फाइनली क्या होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Kerala Blasters एफसी के बारे में। तो आपको पता होगा कि एड्रियन लूना रिसेंटली एक सर्जरी के सर्जरी उनको हुआ था एंड इसकी वजह से वो पूरे सीजन के लिए बाहर हो चुके हैं, मतलब मार्च अप्रैल से पहले वापस नहीं आने वाले, इसी के लिए बोला जा रहा है कि वो पूरे सीजन के लिए बाहर हो चुके हैं। तो उनके जगह में चाहिए रिप्लेसमेंट, और रिप्लेसमेंट लाइक you know Kerala बहुत अच्छे तरीके से कोशिश करे कि अच्छा सॉलिड रिप्लेसमेंट वो ला सके ताकि एक प्रॉपर रिप्लेसमेंट हो। एंड इसी के वजह से अभी के लिए उनका रिप्लेसमेंट उन लोगों ने ढूंढा है Nicolas Lodeiro. तो Nicolas Lodeiro काफ़ी ज़्यादा एक हाई प्रोफाइल लेवल के प्लेयर है। सबसे पहले तो इनका, इनका एज थोड़ा सा ज़्यादा है, थर्टी फोर इनका एज है, अटैकिंग मिडफील्ड पोजीशन के प्लेयर है, जो कि अगेन एड्रियन लूना का ही पोजीशन है। एंड ये करेंटली खेल रहे थे सिएटल में, जो कि एमएलएस का मेजर लीग सॉकर का क्लब है। एंड वो ये छोड़ने भी वाले, उन्होंने खुद ऑफिशियली कंफर्म कर दिया कि वो ये क्लब छोड़ने वाले हैं। अब इनका जो मार्केट वैल्यू है वो है बारह करोड़। एंड अगर ये हो जाता है तो इस साल ISL का सबसे बड़ा as a market value terms में सबसे बड़ा डील होगा। परफॉर्मेंस का अगर हम बात कर ले तो एमएलएस में तो ये काफ़ी ज़्यादा रेगुलर प्लेयर है, थर्टी थ्री मैचेस खेला है, एक गोल पाँच असिस्ट। शायद बहुत एकदम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल का परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन बहुत खराब भी नहीं है। इन्होंने बोका जूनियर जैसे क्लब्स में खेला है, अजाक्स में खेला है एक टाइम पे, नेशनल में खेला है। नेशनल भी काफ़ी बड़ा क्लब है, लाइक you know Uruguay का। सो काफ़ी बड़े बड़े क्लब्स में खेला है, बोटाफोगो में खेला है, कॉरिंथियंस में खेला है जो कि ब्राज़ील का क्लब है। तो ब्राज़ील, अर्जेंटीना, उरुग्वे, नीदरलैंड के डच लीग में खेला है, करंटली एमएलएस में। सो नो डाउट एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा साइनिंग होगा, क्योंकि अभी तक इनके करियर में इनका फ्री ट्रांसफ़र बस एक ही बार हुआ है बोटाफोगो में, वो भी उस क्लब में वो सिर्फ एक साल के लिए थे। उसके बाद से इनको हमेशा एक अच्छा खासा लाइक जब सिएटल ने इनको बोका जूनियर से साइन किया था तब 43 करोड़ दिया था। जब बोका जूनियर्स ने कोरिंथियंस से इनका साइनिंग कंप्लीट किया था तो 39 करोड़ दिया था। और जब आजाक्स ने इनका साइनिंग नेशनल से किया था 32 करोड़ दिया था। तो इतने ज़्यादा हाई प्रोफाइल प्लेयर का साइनिंग ये कंप्लीट करने वाले हैं। और इन्होंने उरुग्वे नेशनल टीम का होकर भी एक दो नहीं बल्कि 60 मैचेस खेला है, जो कि बिल्कुल भी कोई छोटा मोटा बात नहीं है, बहुत ही ज़्यादा बड़ा बात ही है। अब देखते हैं कि क्या ये फाइनली Kerala Blasters एफसी में आते या नहीं। नेक्स्ट हम बात करते हैं Mohun Bagan Super Giants के बारे में। तो Mohun Bagan Super Giants full backs के ऊपर इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, शायद उनको लग रहा है कि आशीष राय को रिप्लेस करने का टाइम आ चुका है। अब आशीष राय का परफॉर्मेंस मुझे पता है बहुत लोगों को डाउट है कि खराब तो है नहीं, ठीक ठाक तो वो खेल रहा है, बट ये मोहन बगान है, मोहन बगान कुछ भी कर सकता है। क्योंकि आप देखो ऑलरेडी मोहन बगान ने सेवियर गामा को शॉर्टलिस्ट किया, इसी के साथ साथ उन्होंने Aakash Sangwan को भी शॉर्टलिस्ट किया है। अब Aakash Sangwan को छोड़ना लाइक you know Chennai के लिए एक बहुत बड़ा गलती होगा, छोड़ना चाहिए नहीं, क्योंकि बहुत ही सॉलिड प्लेयर है, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस भी है इनका और काफ़ी बढ़िया लेफ्ट बैक पोजीशन के प्लेयर है। तो इनको रिलीज करना मुझे लगता है बेवकूफ़ी ही होगा और करना चाहिए तो नहीं वैसे। अब बाकी तो खैर मैनेजमेंट के ऊपर डिपेंड करता है क्या डील है उसके ऊपर डिपेंड करता है। ट्वेंटी एट ईयर्स एज इनका काफ़ी सॉलिड प्लेयर है। अब मोहन बगान ने इंटरेस्ट दिखाया, मोहन बगान बात भी कर रहे हैं। अब विंडो ट्रांसफर विंडो जैसे ही थोड़ा सा ओपन होगा और ज़्यादा अच्छे तरीके से बात स्टार्ट हो जाएगा। सो देखते हैं कि Aakash Sangwan को क्या हम लोग Mohun Bagan Super Giants में देख पाएंगे या नहीं। नेक्स्ट लोग बात करते हैं प्रीमियर लीग के बारे में। तो प्रीमियर लीग में आज मैच है Liverpool वर्सेस मैनचेस्टर यूनाइटेड, एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा मैच। ऑल्दो Liverpool यहाँ पे बहुत बड़ा अपर हैंड रखता है, इसको लेकर कोई डाउट नहीं है। Liverpool करंटली नंबर वन पोजीशन में है और अगर उनको नंबर वन पोजीशन होल्ड करना है तो ये मैच जीतना होगा। यूनाइटेड को भी जीतना होगा और उनको टॉप सिक्स में जाना है, at least next year conference league खेलना है तो जीतना होगा उनको। ये मैच काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसीलिए।
सो देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि इस मैच का रिजल्ट फाइनली क्या होता है। नेक्स्ट बात करते हैं लालिगा के बारे में। तो लालिगा में भी आज मैच है Real Madrid वर्सेस विलारियल और जैसे प्रीमियर लीग वाला मैच आज रात को दस बजे है, लालिगा का मैच उससे भी ज़्यादा लेट है क्योंकि लालिगा के मैचेस आपको पता है काफ़ी लेट लेट से ही होता है। तो लालिगा का ये मैच है आज एक बज के तीस मिनट में। विलारियल अगेन स्ट्रॉन्ग टीम और Real Madrid के लिए भी जीतना इंपॉर्टेंट है ताकि वो नंबर वन पोजीशन में जा सके, फिर से एटलीस्ट एक कॉम्पिटिशन वो दे सके। और पॉइंट्स टेबल में करंटली सेकंड पोजीशन में विलारियल फोर्टीन पोजीशन में, ऑलमोस्ट बॉटम से मिडिल पोजीशन में है विलारियल। तो विलारियल को भी जीतना इंपॉर्टेंट है ताकि वो रेलीगेशन थोड़ा सा अवॉइड कर सके। और अगर Real Madrid ये मैच जीत जाते तो नंबर वन पोजीशन में तो चले जाएंगे, लेकिन तब उनको उम्मीद करना होगा कि जिरोना अपना नेक्स्ट मैच हारे और जिरोना का नेक्स्ट मैच ज़्यादा डिफिकल्ट ओपोनेंट के अगेंस्ट में है नहीं, अलावेस के अगेंस्ट में है। तो फिर मतलब सी अभी तो और कोई लाइक ऑप्शन भी नहीं है Real Madrid के पास, अलावेस भी थर्टीन पोजीशन में। तो देखते हैं कि इस मैच का रिजल्ट फाइनली क्या होता है। सो गाइस ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, share कर दो उसको बीच में, एंड अगर आप इस चैनल में नए हो चैनल को subscribe करना भी मत भूलना एंड बेल आइकन दबाना ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत।